कुछ लोग मर के ज़िंदा होते हैं और कुछ लोग ज़िंदा होके मर जाते हैं।
मर के ज़िंदा होते हैं। तो ये देखिए
और ये मोहम्मद रफ़ी वो शख्सियत है जो मर के ज़िंदा है और उनका नाम हमेशा ज़िंदा रहेगा।
तो ये देखिए ज़िंदा हो और हमेशा रहेगा।
सिंगर वो होता है जो गाना गाए तो लगे कि ये एक्टर गा रहा है। एक गाने की मिसाल ले लीजिए आप, नैन लड़ गई है तो मनवा में कटक पूर्वी ज़बान का गाना है।
हाँ परमामा कट गई।
दिलीप साहब ने तो पूरी फ़िल्म में पूर्वी की ना, रोल किया।
हाँ हाँ।
रफ़ी साहब ने कहा कि ये ऐसे रिकॉर्ड नहीं होगा जब तक नौशाद साहब ने भी कहा कि वो वो रंग आना चाहिए। तो पूर्वी सीखी, उस पर उबूर हासिल किया।
वाह।
तू गंगा की मौज में जमुना का धारा, गंगा की मौज में जमुना का धारा हो रहेगा मिलन।
गंगा की मौज में जमुना का धारा, तू गंगा की मौज में जमुना का धारा हो रहेगा मिलन।
मैं प्यारे लाल जी के घर में गया, उनसे बातें बातें हुई, तो मैंने कहा मोहम्मद रफ़ी साहब के बारे में कुछ बताइए। तो कहने लगे कि फ़रिश्ते के बारे में क्या बताया जा सकता है। बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, तू जिए हजारों साल, ये मेरी है आरज़ू। Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Rafi साहब, happy birthday to you.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. नाजरीन, welcome to the show. नाजरीन, आज हम इकट्ठे हुए हैं बर सग़ीर के मशहूर गुलकार जनाब मोहम्मद रफ़ी को ख़राज तहसीन पेश करने के लिए, क्योंकि आज उनकी सालगिरह है, आज उनकी सालगिरह है और उनकी सालगिरह को मनाने के लिए मेरे ख़्याल में Khalid baig जैसे सिंगर के अलावा कोई और सिंगर नहीं हो सकता, क्योंकि जिस कदर खूबसूरत अंदाज से रफ़ी को ये गाते हैं, ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरे हिंदुस्तान में उनको पसंद किया जाता है। और उसके साथ साथ हमारे मुल्क के नामवर मशहूर कॉमेडियन जनाब Ashraf khan भी हमारे साथ हैं और हम सब मिलकर आज मोहम्मद रफ़ी के फ़न के बारे में गुफ्तगू करेंगे, उनकी गुलकारी के बारे में गुफ्तगू करेंगे और किस तरीके से उन्होंने इस बर्रे सग़ीर पर अपनी आवाज़ का जादू जगाया, इस पर गुफ्तगू करेंगे। वेलकम टू द शो जनाब
जी अस्सलाम वालेकुम।
बेग साहब। हम तो खैर मोहम्मद रफ़ी के हैं ही हैं, बहुत बड़े जिसे कहते हैं फ़ैन, लेकिन आप तो मोहम्मद रफ़ी को गाते हैं। जब मोहम्मद रफ़ी को गाते होंगे तो कैसा महसूस होता होगा आपको?
बड़ी खुशी महसूस होती है और अल्लाह का ये बड़ा शुक्र है और अल्लाह का एहसान भी है कि ये अल्लाह ताला ने यो उनके नाम की वजह से जो रुतबा मुझे भी दिया और पूरे मुल्क में बल्कि पूरी दुनिया में जो इज़्ज़त दी, मैं बल्कि जितने भी मेरे फ़ैन हैं जो अपने मुल्क में हैं, मुल्क से बाहर हैं, तो सबका मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। क्योंकि जब यूट्यूब पर हम देखते हैं अपने जो भी प्रोग्राम्स होते हैं और उसके बाद फिर वो जो लोग तारीफ़ करते हैं और मैं समझता हूँ कि शायद इस काबिल नहीं था कि जो लोगों ने जितनी तारीफ़ की और इस कदर इसको सराहा, तो बस अल्लाह का ये बड़ा शुक्र एहसान रहा।
तो मोहम्मद रफ़ी ने मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में गाने गाए हैं। उन्होंने गमगीन गाने भी गाए, तरबिया गाने भी गाए, भजन भी गाए और शायद मेरा ख्याल है कवाली भी उन्होंने।
जी, मोहम्मद रफ़ी साहब ने कोई भी ऐसा राग नहीं जिसमें गाना ना गाया हो और कोई भी ऐसी ज़बान नहीं जिसमें उन्होंने ना गाया हो, यानी कि अरबी से लेके तो इंग्लिश तक और बाकी हिंदुस्तान में जितनी भी ज़बानें बोली जाती हैं वो सभी में ही उन्होंने गाया है।
वाह,
तकरीबन जब मैंने थीसिस किया तो उस वक्त मेरे
ये आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से किया था?
जी पंजाब यूनिवर्सिटी से मैंने ये मास्टर्स किया था म्यूज़िक में और फिर
अच्छा, और इसमें थीसिस में आपके मोहम्मद रफ़ी थे?
मोहम्मद रफ़ी साहब थे और उसमें जो मेरे असातिज़ा इकराम में जो लोग थे उसमें आज़म चिश्ती साहब के बेटे भी थे, इसरार चिश्ती भी थे और उसके बाद रुस्तम फ़तेह अली भी थे उस वक्त और एक यूके से कोई अंग्रेज़ थे वो भी आए हुए थे और फिर मुजाहिद कामरान साहब जो उस वक्त के वीसी थे, वाइस चांसलर थे और वो बड़े ही म्यूज़िक लवर थे और वो भी मोहम्मद रफ़ी साहब को बड़े शौक़ व ज़ौक़ से सुनते थे और अक्सर हमारी महफ़िलें भी इकट्ठी हुआ करती थी।
हाँ, वाइस चांसलर थे आप।
उन्होंने फिर मुझे कहा कि आप मोहम्मद रफ़ी साहब पर ही थीसिस कीजिए और हम आपको इजाज़त देते हैं कि आप इंडिया जाइए, उनके घर जाइए और फिर जाके वहाँ से थीसिस करके आइए। और यही हुआ। फिर फिर इंडिया गए, मोहम्मद रफ़ी साहब के घर भी गए, उनके बच्चों से मुलाकात हुई, उनके बाकी भी अज़ीज़ व अक़ारिब से और फ़िल्म इंडस्ट्री के जितने भी लोग थे, जिसमें देवानंद साहब भी थे, प्राण साहब भी थे, शम्मी कपूर साहब भी, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, बाकी और भी रविंद्र जैन जी, बहुत सारे नाम हैं।
और फिर आप इंडिया गए?
उषा जी से भी मुलाकात हुई जो मोहम्मद रफ़ी साहब की असल शागिर्द हैं और मैंने उनसे गाना भी सीखा है।
वाह वाह, ये तो आपने आज बड़ा इंकशाफ किया है, गाना भी आपने उनसे सीखा है,
मैंने उनसे गाना भी सीखा बहुत।
कमाल है। Ashraf khan साहब, मोहम्मद रफ़ी के गाने मैं अपने बारे में कहता हूँ, आप मुझे नहीं पता कि आपने कब उनके सुने, मैं तो बचपन से उनके गाने सुनता था और आज भी मुझे गाने उसी तरह अच्छे लगते हैं। हालांकि हम वो नस्ल नहीं है कि मोहम्मद रफ़ी के ज़माने ना मोहम्मद रफ़ी को देखा नहीं है, लेकिन उनकी आवाज़ में क्या जादू है। उनका गाना सुनते हैं तो एक ऐसी कैफियत तारी हो जाती है कि जिस्म जिसे कहते हैं सरशार हो जाता है सुनकर। आपकी कैसी कैफियत होती है?
Basit साहब, बात यह है कि प्लेबैक सिंगर तो बेतहाशा है, हर मुल्क में होते हैं, हर जगह होते हैं, लेकिन अगर हम किसी को प्लेबैक सिंगर कह सकते हैं, एक मुकम्मल सिंगर, तो उनका नाम है मोहम्मद रफ़ी साहब। मोहम्मद रफ़ी साहब की गायकी का अंदाज़ तो खैर सबको पसंद है ही। मैंने कभी कोई बंदा ये नहीं सुना जो ये कहता हो यार हमें या ये हम बड़े सिंगरों के बारे में कह देते हैं मुंह खोल के, हालांकि हमें किसी के बारे में भी नहीं कहना चाहिए। रफ़ी साहब वो सिंगर थे जिनको अल्लाह ने ये अता किया कि जिस एक्टर पर उनका गाना पिक्चराइज हुआ वो लगा कि वो खुद गा रहा है।
खुद गा रहे हैं, यही बड़ी खूबी है।
बेशुमार ऐसे एक्टर जिनको हम अपनी उसमें कहते हैं कि हाँ ठीक है यार, अच्छा है, हाँ ठीक है, एक होता बहुत अच्छा है, तो जिनको हम कहते हैं ना ठीक है यार, हाँ, अच्छा एक्टर है यार, उनको भी एक्टर बना दिया उन्होंने, हीरो बना दिया मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ ने। और ऐसा एक्सप्रेशन किसी के पास है ही नहीं। पाकिस्तान में अहमद रुश्दी साहब के पास ये एक्सप्रेशन था, इंडिया में मोहम्मद रफ़ी साहब के पास ये एक्सप्रेशन था कि जो गा रहे हैं उसे फील करके गाना। तो इतना बड़ा
और वैसे भी Ashraf khan साहब, मोहम्मद रफ़ी जो है बड़े मासूम से आदमी थे, यानी उनकी शराफत का ये आलम था कि जैसे वो लड़कियों ने ऑटोग्राफ मांगा तो उन्होंने कहा भाई ये क्या ऑटोग्राफ क्या होता है, वो साथ उनकी उन्होंने कहा जी ऑटोग्राफ का मतलब है अपना कोई सिग्नेचर दे दें, तो कहते हैं यार तू दे दे सिग्नेचर मेरा।
बहुत,
<laughs> तो ये करें कितने हाँ थॉरो जेंटलमैन और कितने शरीफ, और कोई वो उनमें नहीं था।
अब बहरहाल इस
और कभी उनका सारी ज़िंदगी आप देखें कि कभी किसी का बदतमीज़ी नहीं की, कभी उनका कोई स्कैंडल नहीं दिया।
कभी नहीं।
ये बड़ी शान है और यही उनकी अज़मत की निशान है।
एक गाना रिकॉर्ड हुआ किशोर कुमार साहब की आवाज़ में, कोई टाइटल सॉन्ग था किसी फिल्म का, वो प्रोड्यूसर बैठे ये वो सारे, उन्होंने कहा यार नहीं थोड़ी चूक हो गई हमसे। उन्होंने कहा क्या? उन्होंने कहा गाना ये मोहम्मद रफ़ी साहब का बनता था। उन्होंने कहा अब तो खैर रिकॉर्ड हो गया। खैर वो उन्होंने इनको अप्रोच किया, उन्होंने कहा रफ़ी साहब वो गाना, उन्होंने कहा है क्या? उन्होंने कहा ट्रैक भी है, गाया भी हुआ है। तो उन्होंने कहा गाया हुआ है तो फिर क्यों?
हाँ,
उन्होंने कहा नहीं वो आपने गाना है, वो टाइटल सॉन्ग है, वो आप ही की आवाज़ में अच्छा लगे। किन्होंने गाया? उन्होंने कहा जी फलां साहब ने गाया। रफ़ी साहब ने कहा ओके, कल फिर मुझे बारह एक बजे आप फ़ोन कीजिएगा तो मैं फिर आपको बताता हूँ, और बल्कि हो सके तो ट्रैक वगैरह उसका वो।
जिन्होंने वो गाया हुआ था, रफ़ी साहब ने उनको फ़ोन किया कि आपकी आवाज़ में एक टाइटल सॉन्ग रिकॉर्ड हुआ था, मुझे नहीं पता आपने मुझसे अच्छा गाया होगा, लेकिन वो कह रहे हैं कि चूंकि उस फिल्म का जो फ्लेवर होना है बाकी गाने उसके मैं गा रहा हूँ, आपने सिर्फ एक टाइटल सॉन्ग गाया, तो उन्होंने कहा हमने फ्लेवर एक रखना है, अगर आप इजाज़त देंगे तो मैं उसे रिकॉर्ड कराऊंगा, वरना मैं नहीं कराऊंगा।
वरना मैं नहीं करूँगा।
उन्होंने कहा नहीं नहीं आप करें, कोई कोई ऐसा मसला नहीं, आप करें। रफ़ी साहब ने पूछ के इजाज़त ले के वो कराया, हालांकि वो रफ़ी साहब से जूनियर थे,
सही बात।
एक और बात मैं आपकी बड़ी करता हूँ, फिल्म पालकी, दिल बेताब को सीने से लगाना होगा, आज पर्दा है तो कल सामने आना होगा। ये पूरी फिल्म के गाने रिकॉर्ड हो चुके थे तलत महमूद साहब की आवाज़ में, सारी जितने भी गज़लें ही थी तकरीबन सारी। कल रात ज़िंदगी से मुलाकात हो गई, लब थरथरा रहे थे मगर बात हो गई, तो ये सारे गाने रिकॉर्ड हो चुके थे।
वाह।
जो प्रोड्यूसर साहब थे उनकी हो गई डेथ। अब वो बाकी मामला उनके बेटे के हाथ आ गया। जब वो बेटे के हाथ आया तो वो कहने लगे जी मैं तो चाहता हूँ कि ये गाने सारे मोहम्मद रफ़ी साहब से मैं करवाऊँ। तो उनको जब फ़ोन किया तो उन्होंने कहा कि वो तो तलत साहब रिकॉर्ड करवा चुके हैं। उन्होंने कहा नहीं मैं चाहता हूँ कि ऐसा हो, और हम तलत साहब को पे भी कर चुके हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं जब तक उनसे पूछ नहीं लूँगा मैं नहीं रिकॉर्ड करवा सकता। इसी तरह ही हुआ। तो उन्होंने पहले तलत महमूद साहब से पूछा, उन्होंने इजाज़त दी, फिर उन्होंने रिकॉर्ड करवाए। इसी तरह एक और गाना चल उड़ जा रे पंछी, ये तलत महमूद साहब की आवाज़ में पहले था, तो बाद में फिर उन्होंने कहा कि नहीं, और ये चित्रगुप्त थे, फिर वो गाना रिकॉर्ड हुआ मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ में, और फिर वो और नायाब हो गया गाना।
पहले रिकॉर्ड हो चुका था।
Khalid baig साहब मोहम्मद रफ़ी को मौसीकी का पैगंबर कहते थे, बड़े बड़े मौसीकार नौशाद जैसे। अब देखिए कि मोहम्मद रफ़ी की गायकी तो अपनी कमाल की गायकी थी, लेकिन मैं समझता हूँ उनकी गायकी में मौसीकार का जो उनको मिले उस वक्त के, ये भी एक बड़ा हाथ है उनका।
जी बिल्कुल है, क्योंकि वो लोग उस वक्त एक तो शायरी बड़ी अच्छी होती थी, फिर उनको पता था कि हम जो भी चीज़ बनाएंगे वो सिर्फ मोहम्मद रफ़ी साहब ही गा सकते हैं। तकरीबन ढाई सौ म्यूज़िक डायरेक्टर्स के साथ उन्होंने काम किया है तकरीबन, और
वाह। अड़तीस हज़ार गाने
जी अड़तीस हज़ार टोटल उनकी नातें और गज़लें और तमाम उसमें शामिल करके तो वो थी। नौशाद साहब को कहा गया कि नौशाद साहब ये गाना आपने रिकॉर्ड करने हैं, और कहने लगे कि मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि जिस तरह की ये मेरी कंपोजिशन है कि अल्लाह से मेरी दुआ है कि मोहम्मद रफ़ी साहब को सिर्फ एक घंटे के लिए नीचे भेज दें, मैं ये रिकॉर्ड करवा दूँ, उनसे रिकॉर्ड करके वापस भेज दूँगा।
हाँ हाँ हाँ।
तो अब वो हर चीज़ को समझते थे, जिस मौसीकार के साथ, कार के साथ काम करना होता था वो उनको समझते थे कि मैंने इनके जो मदन मोहन साहब थे उनकी जो गज़लें थी, मैं निगाहें तेरे चेहरे से हटाऊं कैसे, और बहुत सारी उनकी ऐसी गज़लें।
एक गाने की मिसाल ले लीजिए आप, नैन लड़ गई है तो मनवा में खटक हुई, पूर्वी ज़बान का गाना है।
हाँ परमात्मा कट गई।
दिलीप साहब ने तो पूरी फिल्म में पूर्वी की ना, रोल किया।
हाँ हाँ।
रफ़ी साहब ने कहा कि ये ऐसे रिकॉर्ड नहीं होगा जब तक, नौशाद साहब ने भी कहा कि वो वो रंग आना चाहिए। तो पूर्वी सीखी, उस पर उबूर हासिल किया, फिर वो गाना रिकॉर्ड कराया।
वाह।
और कंपोज़र की आपने बात की, एक फ़िल्म बनी लैला मजनू, उसमें ऋषि कपूर साहब हीरो थे, मदन मोहन साहब को कंपोज़र लिया गया। तो उन्होंने कहा जी गाने गाने जी, उन्होंने कहा कि ये चूँकि ऋषि बच्चा है तो एक नए हमारे जो सिंगर, नए क्या जी जिनकी सूट करती है इन पे आवाज़, उनके होंगे। मदन मोहन साहब ने कहा नहीं, ये तो कोई बात ना हुई, मैं तो मोहम्मद रफ़ी साहब से गाने लूँगा सारे। उन्होंने कहा नहीं नहीं, वो ऋषि चूँकि वो इनके बड़ों के लिए भी गाते रहे हैं, शशि कपूर के लिए, उनके शम्मी कपूर के लिए, पृथ्वीराज कपूर के लिए,
बल्कि पृथ्वीराज कपूर के लिए भी,
हाँ।
तो वो इस पर सूट नहीं करेगी। उन्होंने कहा सिंगर वो होता है जो गाना गाए तो लगे कि ये एक्टर गा रहा है, तो मैं मोहम्मद रफ़ी साहब को गवाऊँगा वरना मैं फिल्म छोड़ दूंगा। खैर वो गाने मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ में रिकॉर्ड हुए और मशहूर गाने हैं
लैला मजनू के,
लैला मजनू के। वो ऋषि पे हुए तो लगा कि ऋषि कपूर गा रहे हैं।
वाह वाह।
रफ़ी साहब ने बड़े अरसे के बाद उस बच्चे के लिए गाना गाया। उसके बाद की बातें हैं वो अकबर अकबर
जी हाँ, और सेवेंटी सिक्स में ये हुई थी, वो बात की है।
अकबर
अमर अकबर एंथनी वगैरह
हाँ जी, और ये सेवेंटी सिक्स में बनी थी
अंथोनी हाँ वो वाह।
जी,
लैला मजनू और
हम उस हम क्या चाहते हैं जैसे मरने वाला ज़िंदगी चाहता हो जैसे।
ज़िंदगी चाहता हूँ जैसे।
जैसे
ये इनका मेरा ख्याल आखिरी उसमें गाना था।
नहीं, ये तो नहीं था उनका, आ,
सेवन
ये किशोर कुमार थे।
ये नहीं, हाँ नहीं नहीं नहीं, ये आ, उनका नहीं था।
नहीं नहीं उन्हीं का था।
और उसमें और गाने थे वो रफ़ी साहब ने अपना गाए थे।
अच्छा।
हाँ जी, वो कुर्बानी फ़िल्म में भी और भी कुछ फिल्मों में आए।
अच्छा मोहम्मद रफ़ी साहब जिस तरह नई और पुरानी नस्ल के पसंदीदा गुलकार हैं, इसी तरह आप देखें कि मोहम्मद रफ़ी को हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हर मज़हब का आदमी उनको पसंद करता है, उनकी आवाज़ को सुनता है, लुत्फ़।
मैं सर, मैं आपको मैं आपको ऐसी बातें अपना बताऊं उनकी, जब मैंने थीसिस किया तो मैं जिससे भी उनके बारे में बात करूं और वो शख्स रोना शुरू कर दे। मैं अब ये मैं बिल्कुल हैरान था कि आखिर वजह क्या है कि मैं कोई बात करता हूँ, इनका इंटरव्यू करता हूँ तो वो रोना शुरू कर देते हैं। वजह तो वही होना चाहिए, मैं पूछूं उनसे फिर वो बताएं। और हर शख्स की ज़बान पर, क्योंकि अगर वो हम बात करेंगे या उनका पूरा किस्सा सुनाऊंगा तो वो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, तो हर शख्स की ज़बान पर एक ही लफ्ज़ होता था, फ़रिश्ता।
मैं प्यारे लाल जी के घर में गया, उनसे बातें बातें हुई, तो मैंने कहा मोहम्मद रफ़ी साहब के बारे में कुछ बताइए। तो कहने लगे कि फ़रिश्ते के बारे में क्या बताया जा सकता है। देव कोहली जिनका गाना है दीदी तेरा देवर दीवाना, तुझे देखा तो ये जाना सनम, मैं देव कोहली साहब और उत्तम सिंह जी, उत्तम सिंह जो म्यूज़िक डायरेक्टर भी हैं, हम तीनों हम बैठे हुए, तो मैंने इंटरव्यू उनका करना था, तो मैंने कहा कि आपने तो रफ़ी साहब के लिए गाने लिखे भी हैं, तो आप बताइए कि रफ़ी साहब कैसे इंसान थे।
हाँ। हाँ।
तो देव कोहली साहब कहने लगे कि इंडिया में तीन शरीफ लोग हैं। तो मैं थोड़ा सा हंसा भी, मैंने कहा तीन शरीफ, <laughs> ये मैंने कहा तीन शरीफ लोग?
यहाँ भी थी।
कहते जी। मैंने कहा जी, एक तो मैं हो गया। मैंने कहा अच्छा ठीक है। दूसरे उत्तम जी हो गए। मैंने कहा तीसरे तीसरे मोहम्मद रफ़ी साहब।
मोहम्मद रफ़ी साहब हो गया।
यानी कि हर छोटा हो बड़ा हो, हर शख्स की ज़बान पर मैंने ये देखा कि उन्होंने अगर उनका नाम भी लिया है ना, वो कोई सिख है, हिंदू है, ईसाई है, कोई किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान, उसने मोहम्मद रफ़ी साहब ही कहा है।
अब मोहम्मद रफ़ी साहब रियाज़ बहुत करते थे, मेहनत बहुत करते थे। ये नहीं कि इधर उठे, इधर लतीफ़ा सुना, इधर गाना गाया, इधर बैठ गए हंस के फिर गाना गाया।
नहीं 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 बिल्कुल नहीं, उनकी
वो एक जब कोई उनको, और ख़ास तौर पे ऐसे गाने जो दिलीप कुमार साहब पर पिक्चराइज़ हुआ करते इस दौर में आके, तो आप देखें कि वो वो ये भी देखते थे क्या है किस पे पिक्चराइज़ होने जा रहा है, तो वो एक उसके अंदर रंग भरते थे।
जी।
जैसे आपने कहा कि जिस जो भी गाता है तो ऐसे लगता है वो खुद गा रहा है।
क्या वो है?
खुद गा रहा। और ये ये तो हम उनके फ़न के हवाले से बातें कर रहे हैं।
तो ये
अब कैरेक्टर के हिसाब से भी एक वाक़या आपको सुना दूँ मैं, इनके भी इल्म में है ये। किशोर कुमार साहब को बुलाया गया न्यू दिल्ली कि जी आपने वहाँ महफिल है तो उसमें आके, तो पता नहीं को होता है बाज़ औक़ात ऐसा कि डिस्प्यूट हो जाता है। तो उन्होंने कहा नहीं भी मैं नहीं आ रहा, मैं ऑल इंडिया रेडियो पर उनके गाने बंद हो गए। बड़ा मशहूर वाक़या है ये।
अच्छा।
अब होते होते पता चला कि यार उनके गाने नहीं बज रहे। रफ़ी साहब ने वो किया विज़िट, तो उन्होंने कहा भाई किशोर कुमार के गाने क्यों नहीं चला? उन्होंने कहा जी वो बंद कराए हुए हैं हुकूमत की तरफ से। कहा यार ऐसी क्या बात हो गई, इतना अच्छा सिंगर वो गाने बंद कराए, उनके उनके साथ ये हो गई वो हो गई। रफ़ी साहब ने कहा यार अच्छा चलो, जिन्होंने बंद कराए हैं अगर वही खुलवा दें तो चलने तो चाहिए, मेरा फेवरेट सिंगर है वो किशोर, खनकदार आवाज़।
वाह, कितनी बड़ी बात है।
हाँ रफ़ी साहब कह रहे हैं।
हाँ हाँ,
कहीं इंदिरा गांधी से या किसी से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा ये तो बड़ा जुल्म हो रहा है कि इतना अच्छा सिंगर उसके गाने बंद कराए।
उसके गाने नहीं आ रहे।
उन्होंने कहा नहीं कोई बात नहीं, खुल जाएंगे वो। गाने खुल गए। किशोर कुमार साहब चले गए वहाँ ऑल इंडिया। उन्होंने कहा बंद भी कर दिए फिर खोल भी दिए, ऐसा क्या हो गया भाई, क्या हुआ था? उन्होंने कहा हुआ ये कि हुकूमत ने बंद कराए थे और जिन्होंने खुलवाए हैं उन्होंने कहा था कि जिक्र ना मेरा करना, वो मोहम्मद रफ़ी साहब थे।
कितनी बड़ी अजमत की बात
फिर ये
बहुत।
है।
जनाजे पे वाक़या सुनाया किशोर कुमार साहब ने, रफ़ी साहब के जनाजे पे। उन्होंने किशोर साहब से कहा कि अब आपने भी किसी से ये जिक्र नहीं करना कि ये मैंने खुलवाए थे, ये थे मोहम्मद रफ़ी।
देखें ना मोहम्मद रफ़ी वो वादा का वो क्या नाम है उसका, जहाँ बदला वफा का बेवफाई के सिवा के वहाँ से हुए और उसके बाद ऋषि कपूर का वो जो गाना क्या हुआ तेरा वादा, बस मैं वो बात कर रहा था, मैं गाना जो भूल गया वो क्या हुआ तेरा वादा, ये कहा तो वो मोहम्मद रफ़ी में तो वैरायटी देखें कितनी है, हर
ओ हाँ, वो क्या हुआ तेरा वादा था। हाँ सर, वैरायटी
क्या बात।
जवान नस्ल का।
वो कि किसी छोटे के लिए गा रहे हैं, बच्चे के लिए, किसी काम करने वाले के लिए गा रहे हैं, किसी किसी
हाँ।
कॉमेडियंस के जॉनी वॉकर पे क्या सुपर, हाँ वाह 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 वाह,
कॉमेडियन, हाँ कॉमेडियंस के ऊपर, महमूद साहब के ऊपर, जॉनी वॉकर के ऊपर, और भी बहुत सारे सिंगर्स के ऊपर, जिसके लिए गाया है वो सर जो तेरा चक्कर आए, तो ऐसे ही लग रहा था कि जैसे जॉनी वॉकर ही गा रहे हैं, और
हाँ जी
बिल्कुल सही है,
उसी उसी गाने से ही वो जॉनी वॉकर बने हैं,
बिल्कुल।
सही है।
उसी गाने से ही। और उसके ऊपर फिर गाने जॉनी वॉकर साहब को दिए गए और मोहम्मद रफ़ी साहब के गाने सारे हैं।
अच्छा Khalid baig साहब, मोहम्मद रफ़ी का एक गाना जो है वो वैसे तो उनके सारे गाने माशाल्लाह मुझे तो बड़े पसंद हैं। खोया खोया चांद खुला आसमान, हमने पहली दफ़ा सुना कि चांद भी खो जाता है, है जी, और खुला आसमान।
वो बादलों में खो जाता है ना फिर।
और उस ज़माने में जब हम छत पर सोया करते थे और तारे देखा करते थे, हैं जी, अब तो खैर छत पे सोना भूल गए हैं लोग, पहले बाहर सोते थे तो तारों की वो नज़र आती थी, वो जो क्या कहते हैं जिसको जी, वो जो इकट्ठे तारे नज़र आते थे, कहकशां, है जी।
हाँ क्या है कशा जैसे।
तो ये सारी चीज़ें, और वो एक क्या क्या रोमांटिक सॉन्ग है ये आके। और मैंने फ़िल्म देखी संगम, तो मुझे बड़ा मज़ा आया उसके, यानी ये गाने थे जो फिल्मों को कहीं से कहीं ले जाते थे, फिल्मों को कामयाब कर देते थे।
कहीं से
वो गानों का एक बड़ा इंपॉर्टेंट इनका कंट्रीब्यूशन है रफ़ी का फिल्मों को कामयाब करने में।
देखें गानों के कामयाब कर
संगम के गाने देखें तो एक से एक गाना, दोस्त दोस्त ना, वो इनका भी गाना था, मुकेश साहब का था, लेकिन
एक से एक बढ़ के हैं जी। वो वो मुकेश साहब का है, लेकिन ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर
मेरा प्रेम पत्र पढ़ो,
ये मेरा प्रेम प्रत पड़ के कि तुम नाराज़ ना होना, कि तुम यही हुआ।
पत्र पढ़कर, हाँ। और देखो सबसे ज़्यादा पॉपुलर भी यही हुआ फिर मोहम्मद रफ़ी साहब का ही।
हाँ क्या बात है, राजेंद्र कुमार पे हुआ था।
एच के वो जिसके लिए भी गाना गा देते थे ना, तो वो शख्स भी, वो फिल्म भी। अब मैं जब बॉम्बे में था तो मेरी मुलाकात हो गई, आ, वो क्या थे जी एमएलए साहब जो मैं जिनको बताया करता, बलदेव खोसा साहब, उनसे मुलाकात हुई मेरी। तो अब उनकी फ़िल्म आई थी 1974 में, ठोकर फिल्म आई थी, उसके लिए मोहम्मद रफ़ी साहब के गाने रिकॉर्ड हुए। लेकिन अब वो रिकॉर्ड कैसे हुए कि फ़िल्म के लिए पैसे तो उनके पास थे नहीं। अब वो कहें जी जो उसके म्यूज़िक डायरेक्टर थे श्याम जी घनश्याम जी, तो वो प्रोड्यूसर साहब को कहें कि सर मैंने तो गाने जो हैं वो, क्योंकि वो एक्टर भी थे, अरे मैंने तो गाने बनाए ही मोहम्मद रफ़ी साहब के लिए हैं। तो कहना कि वो तो भाई पच्चीस हज़ार रुपया लेते हैं, पैंतीस हज़ार रुपया सॉरी उस वक्त तो पैंतीस हज़ार रुपया लेते हैं, लेकिन मेरे पास तो इतने पैसे नहीं हैं, तो मैं क्या करूं फिर। तो उन्होंने कहा कि ये आप मुझ पे छोड़ दीजिए, मुझे पता है कि रफ़ी साहब जो हैं वो कितने दयालु हैं और वो लोगों के लिए कितना कुछ करते हैं ये मुझे पता है।
करते थे ये बड़ी उनमें वो खूबी की बात है।
तो कहने लगे कि मैं उनके पास चला गया। पहले तो मैं गया दो तीन चार दफ़ा मुलाकात ही ना हो सके, क्योंकि उनके ब्रदर इन लॉ थे ज़हीर साहब, तो अक्सर वही अपना डील करते थे सारी, क्योंकि रफ़ी साहब को तो बात करने का कोई इतना वो जो वो चालाकी जो होती है उसमें वो वो नहीं आती थी उनको, वो तो सीधे साधे आदमी थे।
वाह।
अब वो उनके पास चले गए, जब उनके पास गए तो अचानक वो मिल गए अकेले। जब मिले तो उन्होंने कहा कि जाके उनके घुटने पकड़ लिए।
वाह।
तो कहने लगे रफ़ी साहब मैंने एक फ़िल्म मुझे मिली है, अगर आप गाने गा देंगे तो मेरी रोज़ी रोटी चल जाएगी। तो उन्होंने उठाया उनको, उठा के तो कहा कि कब रिकॉर्डिंग करनी है? कहते जब आप कहेंगे।
हाँ।
तो फिर वो गाने रिकॉर्ड हुए थे। आ, गाना उन्होंने था वो अपनी आँखों में बसा कर जी भर के तुझे प्यार करूँ।
हाँ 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 प्यार करूँ, क्या बात है।
अब ये देखिए कि वो गाना रिकॉर्ड हुआ, वो आए गाना रिकॉर्ड किया, रिकॉर्ड करने के बाद तो उन्होंने कहा कि ठीक है। उन्होंने कहा जी ठीक है। तो दस हज़ार रुपये तक बात हुई थी उनकी, मैं दस हज़ार दे सकता हूँ क्योंकि प्रोड्यूसर इतने ही दे सकता है। तो वो दस हज़ार रुपया उन्होंने निकाल के रफ़ी साहब को दिया, रफ़ी साहब ने अपनी जेब में डाल लिया। थोड़ी देर बातें करते रहे कि कितने बच्चे हैं और क्या क्या आप करते हैं और ये, तो उन्होंने कहा कि जी नहीं बस मैं तो बस यही मेरी अब रोज़ी मेरी चल जाएगी, आपने कहा दिया है ना। तो तो रफ़ी साहब ने वही दस हज़ार रुपया निकाल के तो वापस उनकी जेब में डाल दिया कि मेरे लिए ये घर ले जाना, मेरी बेटी के लिए मिठाई लेके जाना घर में।
वाह वाह।
तो वो तो इस तरह के इंसान थे।
जब मोहम्मद रफ़ी जो थे वो इतनी कंफर्ट जोन में गाते थे, इनका मतलब बाज़ बड़े मुश्किल गाने हैं। मसलन मुझे अच्छी तरह याद है Ashraf khan साहब कि एक दफ़ा मैं एक मौसीकी के प्रोग्राम में बैठा हुआ था, तो एक साहब एमेच्योर सिंगर थे, गाना गा रहे थे। वो गाना जो बड़ा मशहूर है, जो कि मैं समझता हूँ कि मोहम्मद रफ़ी को गाने वाला और हर वो गाना ज़रूर गाता है, वो दुनिया के रखवाले, जो कि सबसे मुश्किल गाना है उनका। और वो गाना गा रहे थे तो हमारे मरहूम जो मुनीर हुसैन और मसूद राना, वो मेरे साथ बैठे हुए थे उस प्रोग्राम में। तो मुझे कहने लगे मुनीर हुसैन के कौन है बंदा? मैं कहा जी कोई एमेच्योर सिंगर है। कहता खान साहब मैं गावांगा गाना, फिर तुसी सुनना आके। उन्होंने कुछ देर के बाद जब वो हटे तो मुनीर हुसैन साहब बैठे, तो उन्होंने वही गाना अपनी पसंद पे गाना शुरू किया। Can you believe it Ashraf Khan साहब कि वो गाना गाते हुए जब ये गाना गाया मुनीर हुसैन ने, उनकी रगें फूल गई, आंखें बाहर आ गई। ये गाना कहने का मकसद ये है कि मोहम्मद रफ़ी, और जिस तरह आप, मैंने देखा आपको गाते हुए, मैंने कभी नहीं देखा कि आप कोई प्रेशर में गाना गा रहे हैं या आप कहीं सुर तोड़ रहे हैं, ऐसे कंफर्टली गा रही है। अल्लाह ताला ने आपको भी मोहम्मद रफ़ी का अतिया दिया है, जो उनके अच्छे गाने गाते हैं, तो अल्लाह ने आपको इतना अच्छा गला दिया।
अल्हम्दुलिल्लाह। ये जब मैं आपको मैं कई दफ़ा इसको ज़िक्र किया है मैंने कि मैं जब उनकी कब्र पे गया तो हाज़िरी दी वहाँ पे, और उसके बाद फिर मैंने वहाँ से थोड़ी सी मिट्टी उठाई, कुछ तो साथ ले आया और कुछ जो है ना वो वहीं पे अपने गले पे लगा ली और अल्लाह से दुआ की। अकीदत थी ना एक, अल्लाह से दुआ की और उसमें आ गया।
हाँ, नहीं जी, बिल्कुल अकीदत तो यही होती है, हाँ।
और मुझे याद है कि ये गाना हम इस्लामाबाद में इनके प्रोग्राम में, आपके प्रोग्राम में ही, और पता नहीं इन्होंने दो दफ़ा कि तीन दफ़ा इसी गाने को ही सुना, और मेरे ख्याल कितना रात साढ़े आठ प्रोग्राम शुरू हुआ और डेढ़ दो बज गए थे प्रोग्राम के
इसी गाने को सुना। वाह वाह। वैसे अगर वो आप थोड़ा सा हमें गुनगुना दें, मुझे याद आ रहा है वो तू गंगा की मौज में गमना जमुना का धारा, क्या क्या वो जब कश्ती
हाँ
बस क्या,
चली आ रही होती है वापस, है जी
बेजू बावरा।
हाँ क्या बेजुबा।
बेजू बाबरा, है जी, थोड़ा सा गुनगुनाई दें तो क्या है।
जी प्लीज़।
आ, आ, अकेली मत जइयो राधे जमुना के तीर, ओ जी ओ तू गंगा की मौज जमुना का
तू गंगा की मौज में जमुना का धारा, तू गंगा की मौज में जमुना का धारा, हो रहेगा मिलन ये हमारा, हो हमारा तुम्हारा रहेगा मिलन ये हमारा तुम्हारा।
गा की मौज जमुना का धारा हो रहेगा मिलन
वाह जी वाह, मज़ा आ गया। बहुत शुक्रिया जनाब Khalid baig साहब और जनाब बहुत शुक्रिया Ashraf khan साहब। मोहम्मद रफ़ी बहुत अज़ीम गुलकार थे, बहुत अज़ीम इंसान थे और मैं समझता हूँ कि उनकी गायकी ने बर्रे सग़ीर को जो हुस्न बख्शा है, शायद ही किसी गुलकार को वो अज़मत या इज़्ज़त नसीब हुई हो जो मोहम्मद रफ़ी को हासिल थी।
बल्कि किसी को भी मैंने पूरी दुनिया में मैंने सुना है, सभी लोगों को सुना है कि अल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ से जो कुछ लोग ऐसे आए, यानी कि जैसे मैंने देखा अगर हम कुरान की तिलावत सुनते हैं तो कारी अब्दुल बासित साहब का नाम सरे फहरिस्त आता है।
हाँ, मिस्र के कारी जी, वो कमाल है।
मैंने अक्सर देखता हूँ इंडिया के भी बहुत अच्छे अच्छे सिंगर,
आप उनकी वीडियोस भी देखें जब गा रहे होते हैं तो उन पे बिल्कुल ऐसे उनको महसूस नहीं होता कि उनके ऊपर दबाव है या कोई उनके गले में कोई दबाव है, ऐसे फ्री होकर गा रहे होते थे।
हाँ जी, और मैंने हाँ, और मैंने अक्सर देखा कि वो जब मैं यूट्यूब पर देखता हूँ या कुछ लोगों से मुलाकात भी हुई, वो भी मोहम्मद रफ़ी साहब को तो सभी गा, लेकिन वो इस तरीके से गाते हैं कि वो बंदा कहता है कि ना ही देखे तो बेहतर है, तो स्टाइल वो वाला नहीं अपनाया।
कुदरत ने ऐसा उनका गला दिया हुआ था।
अब अगर गले में आपके वो मुर्कियाँ सी जो निकालनी है, तो वो बाज़ लोगों को मैंने देखा है कि वो हाथों से निकाल रहे होते हैं, पता नहीं हाथों से क्यों निकालते हैं। भाई अगर गले काम लेना है आपने, गले से निकालिए उसको।
वाह,
तो वो अब उस चेहरे को वैसा बना लेंगे और इसे कर लेंगे। तो मेरा ख्याल कहता है कि अगर आप एक अच्छे अंदाज़ में अगर आपने मोहम्मद रफ़ी साहब को अपना उस्ताद माना है या आप उनकी तरह अदायगी करना चाहती हैं तो फिर आपका फेस, आपके एक्सप्रेशन और ख़ास कर मैं एक और बात अभी मैं बताना चाहता हूँ, जिस तरह इंग्लिश के वॉवल्स हैं, ठीक है, ए ई आई ओ यू, इसी तरह उर्दू के वॉवल्स हैं जो ये जो दो तीन लोग थे जिनमें मैडम नूर जहाँ साहिबा, मोहम्मद रफ़ी साहब और कारी अब्दुल बासित साहब, इनके जितने वॉवल्स नून, गुन्ना, आइन और ये वो तमाम चीज़ें इनकी ठीक थी।
हाँ।
मैंने किसी और शख्स में नहीं पाई वो वाली चीज़ें।
वाह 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 वाह।
और इनका काफ, हम अक्सर जब गाड़ी में बैठते हैं तो हम मोहम्मद रफ़ी साहब से ही गाने शुरू करते हैं। और एक गाना इनका बड़ा पसंदीदा है कि तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। अब आज तक किसी को ये पता ही नहीं चल सका कि ये जो वर्ड है पहला, ये आया कहाँ से। फैज़ अहमद फैज़ साहब की एक गज़ल है मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब उसमें आता है तेरी आंखों
मुझसे पहली महबूब ना मांग, वाह वाह वाह, के सिवा, उसका ये उसमें आया दुनिया में
रखा क्या है, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। अब इस लफ्ज़ को मदन मोहन साहब ने लिया और ये देखिए बड़े लोग जो होते हैं वो हमेशा बड़ी ही बात करेंगे। मदन मोहन साहब ने फैज़ अहमद फैज़ साहब को फ़ोन किया कि मुझे आपके उस गज़ल में ये मुझे पसंद आई है, अगर आपकी इजाज़त हो, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं इसको बना लूँ।
ये चाहिए,
तो उन्होंने कहा नहीं, शौक से कीजिए आप। और जब उन्होंने बनाया फिर
हाँ, तो अमर हो गया, वो भी अमर हो गया।
आँखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, ये उठे सुबह चले, ये झुके शाम ढले, मेरा जीना मेरा मरना इन्हीं पलकों के तले, तेरी आँखों, तेरी आँखों
वाह वाह वाह, सदा इस तरह ही गुनगुनाते रहिए Khalid baig साहब, सदा इसी तरह गुनगुनाते रहिए। और Ashraf khan साहब बहुत शुक्रिया आप सबका। और आज हमने एक अपनी तरफ से एक छोटा सा एक खराज तहसीन पेश किया है, क्योंकि हम इस काबिल नहीं कि मोहम्मद रफ़ी की इतनी बड़ी शख्सियत को इतना बड़ा खराज तहसीन हम पेश करने के अहल नहीं हैं, लेकिन बहर कैफ़ आज उनकी सालगिरह है और इस सालगिरह के हवाले से मेरा ख़्याल है कि जो हमने आज गुफ्तगू की है, मैं समझता हूँ कि मोहम्मद रफ़ी जिस जहान में जहाँ भी हैं वो ज़रूर महसूस कर रहे होंगे कि उनके शदाई, उनके मोहब्बत करने वाले, उनके फ़ैन आज भी मौजूद हैं।
अच्छा, मैं एक और बात कहना चाहूँगा। आप देखिए, आप मुझे, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, उन्होंने मुझे कहा, कुछ कहा कि कुछ लोग ज़िंदा हैं, कुछ लोग ज़िंदा हैं जो गा रहे हैं, लेकिन वो ज़िंदों में नहीं है। कुछ लोग मर गए हैं आज से चालीस साल पहले चले गए दुनिया में, वो
अमर हो गए, ज़िंदा हो गए हैं।
आज भी ज़िंदा है, बिल्कुल सही।
आज भी ज़िंदा हैं, वो आज भी ज़िंदा हैं,
वाह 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 वाह। और बहुत खूब बात कही आपने कि कुछ लोग मर के ज़िंदा होते हैं और कुछ लोग ज़िंदा होके मर जाते हैं, और ये मोहम्मद रफ़ी वो शख्सियत है जो मर के ज़िंदा है और उनका नाम हमेशा ज़िंदा रहेगा।
मर के ज़िंदा होते हैं। तो ये देखिए, तो ये देखिए, ज़िंदा हो और हमेशा रहेगा, इसलिए कि
वक्त की किल्लत है, मेरा ख्याल है कि
हाँ, वक्त की तो ये
हाँ।
मेरा ख्याल है कि ख़त्म नहीं होंगी।
तो बातें हमारी ख़त्म नहीं होंगी।
और मोहम्मद रफ़ी का फ़न माशाअल्लाह, उनका सफ़र जो है इतना तवील है कि हमसे बहस करते जाएँ तो मेरा ख्याल बहुत वक्त दरकार होगा। इसके साथ ही नाज़रीन हमें इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।